नमस्कार, मैं हूं प्रिया। साप्ताहिक रोजगार समाचार में आपका स्वागत है। आज रोजगार समाचार में हम आपसे बात करेंगे UKSSSC, APSC, ESIC, UPPCL, OMCL, OPTCL, UPSSSC, BOB, UPPRPB, UP police, Bombay engineer group, AWS, ICAR, CIAH की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे Uttarakhand subordinate service selection commission UKSSSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है chief constable. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या दो सौ बहत्तर है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू फिजिक्स, मैथमेटिक्स और अंग्रेजी के साथ, इसके साथ ही डिप्लोमा रेडियो टेक्नोलॉजी में या फिर कंप्यूटर साइंस में या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में होना अनिवार्य है। इसके अलावा standard physical measurement, height, chest और वेट का होना भी अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से बाईस साल तय की गई है। हालांकि इसमें कुछ एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को इन पदों के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं भरना है। आखिरी तारीख तेईस फरवरी दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप S S S C dot U K dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Assam public service commission APSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है junior administrative assistant. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तेरह है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास ग्रेजुएशन और डिप्लोमा कंप्यूटर एप्लीकेशन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से चालीस साल तय की गई है। हालांकि extra age relaxation reserved category को दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को तीस रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप A P S C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे employee state insurance corporation ESIC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है dean. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या ग्यारह है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास एमबीबीएस, एमडी, एमएस या इसके समकक्ष कोई डिग्री होना चाहिए। इसके साथ ही वर्किंग एक्सपीरियंस का होना भी अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम पचपन साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी, महिला, ईएक्सएसएम डिपार्टमेंटल कैंडिडेट को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। बाकी सभी श्रेणी के लोगों को दो सौ पच्चीस रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot E S I C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Uttar Pradesh power corporation limited UPPCL की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है assistant engineer trainee. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक सौ तेरह है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो इसमें electrical, power, electronics and communication, computer science और IT है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास बैचलर्स डिग्री इंजीनियरिंग में रेलेवेंट डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से चालीस साल तय की गई है। हालांकि एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा।
एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस को ग्यारह सौ अस्सी रुपए, एससी एसटी को आठ सौ छब्बीस रुपए, पीएच को बारह रुपए देने होंगे। आखिरी तारीख इकतीस जनवरी दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.upenergy.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Odisha mining corporation limited OMCL की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है junior accountant electrician. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या उनचालीस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास बीकॉम, डी, पीजीडीसीए या फिर आईटीआई, आईटीआई इलेक्ट्रीशियन में और लाइनमैन या वायरमैन में होना अनिवार्य है। इसके साथ ही उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से बत्तीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर, एसईबीसी को पांच सौ रुपए, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख सात फरवरी दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.omclt.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Odisha power transmission corporation limited OPTCL की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है graduate engineering apprentice, diploma engineering apprentice. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या दो सौ बत्तीस है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो इसमें electrical, electrical and electronics engineering, electronics and telecommunication engineering, applied electronics and instrumentation engineering, electronics communication engineering, information technology, computer science engineering. जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास डिग्री या डिप्लोमा इंजीनियरिंग में रेलेवेंट डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो एज पर अप्रेंटिसशिप रूल्स के अनुसार होना चाहिए। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख 25 जनवरी 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.optcl.co.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Uttar Pradesh subordinate service selection commission UPSSSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है ITI instructor. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या पच्चीस सौ चार है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू और आईटीआई और सीटीआई सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो एक सात दो हजार बाईस तक इक्कीस से चालीस साल के व्यक्ति इन पदों के लिए आवेदन भर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो पच्चीस रुपए आवेदन शुल्क के रूप में आपको जमा करने होंगे। आखिरी तारीख आठ फरवरी दो हज़ार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप U P S S S C dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है specialist officer. Total number of vacancies की बात करें तो कुल मिलाकर के अंठावन पदों पर आवेदन की मांग की गई है। डिसिप्लिन की बात करें तो head wealth strategist investment and insurance, wealth strategist investment and insurance, investment research manager, portfolio and data analysis and research, portfolio research analyst, NRI wealth products manager, product manager, trade and forex, trade regulation senior manager, product head private banking, group sales head, virtual RM centre, private banker, Radiance private. जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास डिग्री रेलेवेंट डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। इसके साथ ही एक से दस साल का वर्किंग एक्सपीरियंस भी मान्य माना जाएगा। उम्र सीमा की बात करें तो न्यूनतम बाईस साल तय की गई है, वहीं अधिकतम पचास साल तय की गई है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर ओबीसी को छह सौ रुपए, एससी एसटी पीडब्ल्यूडी और महिलाओं को सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे।
आखिरी तारीख 27 जनवरी 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.bankofbaroda.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Uttar Pradesh police recruitment board UPPRPB की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है principal operator, workshop staff. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक हजार छप्पन है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों का दसवीं पास होना और आईटीआई साथ ही डिप्लोमा रेलेवेंट इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो बीस से अट्ठाईस साल तय की गई है। हालांकि एज रिलैक्सेशन इसमें दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को चार सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख अट्ठाईस फरवरी दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप U P P B P B dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Bombay engineer group and centre ministry of defence की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है store keeper, civilian trade instructor, cook, lascar, MTS, messenger, watchman, gardening, सफाई वाला, washerman, barber. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या पैंसठ है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास कक्षा दसवीं पास होना या फिर टेन प्लस टू और आईटीआई रेलेवेंट ट्रेड में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से पच्चीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख अट्ठाईस जनवरी दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot B S A K I R K W dot O R G पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे army welfare education society A W E S army school की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है post graduate teacher PGT, trained graduate teacher TGT, PRT teacher. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या आठ हजार है। जहां तक सब्जेक्ट की बात है तो इसमें अंग्रेजी, Hindi, mathematics, history, geography, economics, political science, physics, chemistry, biology, biotechnology, psychology, commerce, computer science, IT, home science, physical education और संस्कृत है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास मास्टर्स या बैचलर्स डिग्री रेलेवेंट सब्जेक्ट में और बीएड या इसके समकक्ष कोई डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो लगभग चालीस साल के व्यक्ति इन पदों के लिए आवेदन भर सकते हैं। हालांकि इसमें कुछ एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में आपको जमा करने होंगे। आखिरी तारीख अट्ठाईस जनवरी दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप A W E S India dot com पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे ICAR central institute arid horticulture CIAH की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है young professionals. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या सोलह है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास ग्रेजुएशन या डिप्लोमा इन आईटी या कंप्यूटर साइंस या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या फिर एग्रीकल्चर साइंस होना चाहिए। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से पैंतालीस साल के व्यक्ति इन पदों के लिए आवेदन भर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो इन पदों के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अट्ठाईस जनवरी दो हजार बाईस तक आधिकारिक वेबसाइट C I A H dot I C A R dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही साप्ताहिक रोजगार समाचार में आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।